Hello friends, welcome back to my new video. Second grade GK की बूस्टर रिवीजन की क्लास में आज फिर से आपका स्वागत है। और आज जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है प्रजामंडल आंदोलन। अब तक इस टॉपिक को लेकर जिस भी एग्जाम में जितने भी प्रश्न पूछे गए वो सारे प्रश्न मैंने इसमें इंक्लूड कर दिए, ठीक है। तो चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो प्रजामंडल आंदोलन। सबसे पहले प्रजामंडल आंदोलन स्टार्ट करने से पहले आपको इसमें जो प्रश्न पूछे गए हैं वो बता देती हूँ कि प्रजामंडल के नाम देंगे, उसके संस्थापक कौन थे या उसकी स्थापना कब की गई और उससे संबंधित कोई इंपॉर्टेंट घटना हुई है तो उसके बारे में प्रश्न पूछा गया है। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन स्टार्ट करें। मैं आपको एक सामान्य जो याद करने का तरीका है वो एक बार बता देती हूँ। वैसे आप सभी को पता होगा लेकिन फिर भी हम एक बार देख लेते हैं ताकि हमको प्रश्न हल करने में आसानी रहे, ठीक है। तो एक बार हम देख लेते हैं इसका ट्रिक। तो देखिए एक छोटी सी ट्रिक है, मेरे हिसाब से आप में से मैक्सिमम लोगों की ट्रिक पता होगी। इससे हमें जो प्रजामंडल है और उसके जो संस्थापक है वो इस ट्रिक के माध्यम से हमें याद हो जाएंगे, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। पहला है शहर बीकानेर में। देखिए शहर बीकानेर में कब्जा करने के लिए जैसमी काकी ने मामे के साथ मिलकर भोड़ू की बाबू को मार दिया। यानी कि शहर बीकानेर जो है उसके अंदर कब्जा करने के लिए एक जैसमी काकी थी, उसने अपने मामे के साथ मिलकर भोड़ू की बाबू को मार दिया, ठीक है। ये ट्रिक है, इसको एक से दो बार बोलेंगे आपको याद हो जाएगी। अब इसके अंदर जो चीज़ें दे रखी है उसको देख लेते हैं। शहर, शहर का मतलब है शाहपुरा, शहर का मतलब क्या है, शहर से शाहपुरा और रे से हो जाएगा रमेश चंद्र, ठीक है। शहर, शहर के अंदर शाहपुरा और उसके जो संस्थापक है वो है रमेश चंद्र, ठीक है। फिर नेक्स्ट है बीकानेर। बीकानेर के कौन आ जाएंगे, बीकानेर में, बीकानेर के अंदर तो बीकानेर में से हो जाएगा मग्गाराम वैद्य, मग्गा मग्गाराम वैद्य, ठीक है, वैद्य। फिर नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है कब्जा करने के लिए, कब्जा से हो जाएगा जयपुर। लास्ट का जो इससे उल्टा पढ़ेंगे हम, जैसे जयपुर, ठीक है। जयपुर के जो संस्थापक के दो रहे, एक तो है कपूरचंद पाटनी, कपूरचंद पाटनी और एक है बजाज, ठीक है, बजाज, ठीक है। तो कैसे हो जाएगा कपूरचंद पाटनी और वैसे हो जाएगा बजाज। यानी कि सबसे पहले उन्नीस सौ इकतीस में जयपुर की जो प्रजामंडल उसकी स्थापना कपूरचंद पाटनी ने की, फिर उसके बाद में इसका पुनर्गठन बजाज ने किया था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है करने के लिए जैसमी काकी, जैसमी से हो जाएगा जैसलमेर, जैस से जैसलमेर और मी से हो जाएगा मीठालाल, मीठालाल व्यास, ठीक है। मैं बोल रही हूँ, आप मेरे शब्द सुनिएगा, थोड़ा लिखने में दिक्कत हो सकती है, मीठालाल व्यास, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं काकी, काकी को हम उल्टा पढ़ेंगे, ठीक है, काकी को उल्टा पढ़ेंगे यानी कि किसे हो जाएगा किशनगढ़, किसे हो जाएगा किशनगढ़ और उसके संस्थापक कौन है, कांतिलाल चौथानी। कौन है, कांतिलाल चौथानी। देखिए कांतिलाल दो है, कांतिलाल चौथानी, एक बूंदी के जो संस्थापक है कौन, बूंदी के हैं। बूंदी के संस्थापक भी कौन है, कांतिलाल। लेकिन इसमें तो कांतिलाल चौथानी है किशनगढ़ वाले में, बूंदी वाले में कांतिलाल जैन है, ठीक है, कांतिलाल जैन है। इतना सा आप याद रखिएगा कि किशनगढ़ वाले में चौथानी है और बूंदी वाले में जैन है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं मामे के साथ मिलकर, मामे को भी हम उल्टे पढ़ेंगे, यानी कि मेवाड़, मेवाड़ के कौन हो जाएंगे, माँ से हो जाएगा माणिक्यलाल वर्मा, आप सभी जानते हैं माणिक्यलाल वर्मा को, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं साथ मिलकर बोडू, बोडू से हो जाएगा, डू से हो जाएगा डूंगरपुर, ठीक है, उल्टा पढ़ेंगे तो डूंगरपुर, डूंगरपुर का हो जाएगा भोगीलाल पांड्या, भोगीलाल पांड्या को भी आप सभी जानते हैं, ठीक है, भोगीलाल पांड्या। नेक्स्ट है बाबू, बाबू से हो जाएगा, बा से हो जाएगा बांसवाड़ा, बा से हो जाएगा बांसवाड़ा और भू से हो जाएगा भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी, ठीक है। तो ये इसके जो भी प्रजामंडल है और उनके जो संस्थापक है उनके नाम है, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक दो और है जो जैसे जैसे प्रश्न आएंगे मैं आपको बता दूंगी। मैक्सिमम जो है वो इसी के अंदर इंक्लूड हो गए, आप ये याद रखिएगा। एक बार हम इसका ईयर देख लेते हैं। देखिए ये जो राजस्थान है, ठीक है, मैं थोड़ा यू बना देती हूँ, राजस्थान है उसमें थोड़ा सा ईयर याद रखिएगा। हम देखिए सबसे पहले देखते हैं जयपुर जो हमारी राजधानी है। जयपुर का दो बार हुआ था, उन्नीस सौ इकतीस के अंदर पहली बार स्थापना हुई और दोबारा जो पुनर्गठन हुआ था वो उन्नीस सौ छत्तीस सैंतीस के अंदर हुआ था, ठीक है, छत्तीस सैंतीस के अंदर। इसके बाद में इसके बाद में हम देखते हैं जयपुर, जयपुर के बाद में ये उन्नीस सौ इकतीस है, फिर एक कोटा जो हाड़ौती प्रदेश है उसमें से बूंदी, जयपुर और बूंदी इन दोनों का है उन्नीस सौ इकतीस, ठीक है, याद रखिएगा दो का है उन्नीस सौ इकतीस जयपुर और बूंदी। नेक्स्ट हम देखते हैं जो है एक बीकानेर है, जब छत्तीस के अंदर उसका पुनर्गठन हुआ तो एक बीकानेर वाला है, इसकी स्थापना भी हुई थी उन्नीस सौ छत्तीस के अंदर, ठीक है। उन्नीस सौ इकतीस हो गया, उन्नीस सौ बत्तीस नहीं है, तैंतीस नहीं है, चौंतीस याद रखिएगा। चौंतीस में दो है, एक तो जोधपुर है, ठीक है, एक तो जोधपुर है और एक हाड़ौती प्रदेश, एक तो हाड़ौती के नाम से ही प्रजामंडल है, हाड़ौती प्रजामंडल, ठीक है। और हाड़ौती प्रजामंडल में सबसे प्रमुख अगर आपसे पूछूं कि कौन सा जिला है तो आप कहेंगे कोटा। हाड़ौती का नाम ही कहाँ से शुरू होता है, कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़। तो कोटा जो प्रमुख है, हाड़ौती प्रजामंडल और कोटा प्रजामंडल दोनों की स्थापना प्लस जोधपुर की स्थापना उन्नीस सौ चौंतीस के अंदर, ठीक है। थोड़ा इस तरीके से याद रखेंगे तो आपको याद करने में आसानी रहेगी। नेक्स्ट देखते हैं जो यहाँ के साइड में जो ज़िले हैं, जिसे जयपुर का हमने देख लिया, फिर हम देखते हैं अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली, ठीक है। सी सी से याद रखिएगा करौली, वैसे कैसे भी अलवर का जो हो जाएगा अलवर, भरतपुर, धौलपुर को छोड़िएगा और करे, करौली, ठीक है। ये तीनों जो है उन्नीस सौ अड़तीस के अंदर है। कौन से, अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली। इसके प्लस करके एक एम भी याद रखिएगा, यानी कि मेवाड़। तो चार चार प्रजामंडल हो गए, अलवर, भरतपुर, करौली और मेवाड़, ये चारों 1938 के अंदर है, ठीक है। इसके अलावा धौलपुर जो है ये दो कम कर दीजिएगा, 1936 के अंदर इसकी स्थापना हो जाएगी, ठीक है। 1936 में हमने कहाँ देखा था? बीकानेर में, तो दो बीकानेर और धौलपुर कहाँ हो जाएंगे? 1936 के अंदर। नेक्स्ट हम देखते हैं नीचे के जो जिले हैं, नीचे के जिलों में देखते हैं डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़, और इधर जो एक बच गया हमारा झालावाड़। तो कैसे देखेंगे? सबसे पहले नीचे का लेते हैं बांसवाड़ा का। बांसवाड़ा का एक ठिकाना है कुशलगढ़, ठीक है। तो पहले ठिकाने की स्थापना करेंगे। कुशलगढ़ का आता है 1942 के अंदर। फिर उसके बाद में किसके अंदर है? बांसवाड़ा के अंदर है कुशलगढ़, तो बांसवाड़ा का हो जाएगा नेक्स्ट ईयर 1943 के अंदर, 1943 में, ठीक है। उसके बाद में हम देखते हैं जो बांसवाड़ा के बाद में डूंगरपुर, तो 1943 में बांसवाड़ा का है तो डूंगरपुर नेक्स्ट 1944, ठीक है। और फिर नेक्स्ट इधर प्रतापगढ़ 1945, ठीक है। 1945 में एक और याद रखिएगा जैसलमेर, जैसलमेर का भी कहाँ है? 1945 में। नेक्स्ट झालावाड़ का देखेंगे, झालावाड़ साइड में इधर से चलेंगे यूँ करते हुए, तो इधर चलेंगे तो झालावाड़ का हो जाएगा 1946 के अंदर। मैं जो बोल रही हूँ उसका ध्यान रखिएगा, ठीक है, 1946 में। और एक हमारा बच गया सिरोही, सिरोही का हम देखेंगे, जो सिरोही हमारा बच गया सबसे ऊपर है 1939 में, ठीक है। 1938 में ही देखे थे, उसके जस्ट एक बाद में उन्नीस सौ उनचालीस के अंदर सिरोही का याद रखिएगा, ठीक है। देखिए ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थे, ये जो भी थे इंपॉर्टेंट मैंने बता दिया। और भी कोई ईयर आएंगे तो हम क्वेश्चंस के साथ देख लेंगे। अब हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में किशनगढ़ राज्य में प्रजामंडल की स्थापना किसके प्रयासों से हुई? तो मैंने क्या बताया, काकी, काकी मतलब किशनगढ़, और किशनगढ़ के का मतलब कि कांतिलाल चौथानी। एक कांतिलाल मैं बार बार रिपीट करूँगी, आपको आंसर याद हो जाएंगे। कांतिलाल जैन का का आएगा बूंदी का, कांतिलाल चौथानी किशनगढ़ का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तनसुख लाल मित्तल किस प्रजामंडल के संगठन के नेता थे? कौन? तनसुख लाल। तो तनसुख लाल किसके थे? ये कोटा प्रजामंडल के थे। देखिए तन को सुख किस में मिलता है? तो कोट पहनने में मिलता है, ऐसे याद रखेंगे। तन को सुख किस में मिलता है? कोट पहनने में मिलता है, ठीक है। तो तनसुख लाल मित्तल का किस प्रजामंडल से संबंधित था? कोटा प्रजामंडल, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में 1938 में हुई थी? देखिए मेवाड़ प्रजामंडल की जो अध्यक्षता है, देखिए इसका गठन जो है, गठन तो माणिक्यलाल वर्मा ने किया था, ठीक है, लेकिन अध्यक्षता किसने की थी? तो अध्यक्षता बलवंत सिंह मेहता ने की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस रियासत में रघुवर दयाल गोयल ने 1942 में प्रजामंडल की स्थापना की थी? तो बीकानेर के अंदर हमने एक तो पढ़ा था, मुख्यतः अगर नाम आए बीकानेर में किसने स्थापना की तो मग्गाराम वैद्य, ठीक है, लेकिन इसमें मग्गाराम वैद्य ऑप्शन में नहीं था, ठीक है। बीकानेर की पूछे तो रघुवर दयाल गोयल भी इसके संस्थापकों में एक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भरतपुर राज्य प्रजा संघ की स्थापना कब हुई? तो भरतपुर राज्य प्रजा संघ की स्थापना हुई थी 1938 के अंदर, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जमनालाल बजाज सॉरी ये उन्नीस सौ अड़तीस उन्नीस सौ अड़तीस में तो भरतपुर राज्य की स्थापना हुई थी, ये प्रजा संघ, ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठाईस में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जमनालाल बजाज ने किसकी स्थापना की? तो मैंने बताया कब्जा किया था, ठीक है, तो किसकी की थी? जयपुर प्रजामंडल की। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन में रियासतों के स्वतंत्रता आंदोलन को समर्थन देना प्रारंभ किया था? कौन सा अधिवेशन था? तो हरि का नाम लेकर हरिपुर अधिवेशन के अंदर इन्होंने जो प्रजामंडल थे उनको समर्थन देना शुरू किया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महारानी विक्टोरिया के जुबली उत्सव में मारवाड़ के जुबली उत्सव कब था? अठारह सौ सत्तासी में। और मारवाड़ के प्रतिनिधि के रूप में इंग्लैंड किसको भेजा था? तो सर प्रताप सिंह जो थे उनको भेजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महिला नेता जिसे भरतपुर राज्य द्वारा भरतपुर प्रजामंडल का पंजीकरण करने की मांग के कारण जेल में डाल दिया गया। देखिए जहां महिला नेता का नाम आ जाए वो क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी इनसे महिलाओं से रिलेटेड क्वेश्चन भी ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा कि भरतपुर राज्य की कौन सी महिला नेता थी जिसने भरतपुर प्रजामंडल के पंजीकरण की मांग की, जिसके कारण उसको जेल में डाल दिया। तो देखिए एक सुशील सी महिला थी, सुशील महिला थी भरतपुर की, जिसे पंजीकरण की मांग के कारण जेल में डाल दिया, सुशीला त्रिपाठी। मुंशी त्रिलोक चंद्र माथुर का संबंध निम्न में से किस प्रजामंडल से रहा है? तो देखिए नाम क्या है? त्रिलोक, त्रिलोक, ठीक है। मैंने कहा था जो जो अलग आते जाएंगे मैं उनका नाम बता दूंगी। त्रिलोक लास्ट में क्या है? कै कैसे करौली, ठीक है। तो त्रिलोक कैसे लास्ट में करौली। तो करौली प्रजामंडल के जो संस्थापक है वो कौन है? त्रिलोक चंद्र माथुर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बीकानेर बीकानेर लोक परिषद की स्थापना 1936 में किस शहर में हुई? तो देखिए तीन रियासत ऐसी थी, या मैं बता देती हूँ आपको, सॉरी, तीन रियासतें थी जिनकी स्थापना वहाँ नहीं होकर कई बार हुई थी। सबसे पहले हम बीकानेर में चलते हैं, तो देखिए ऊपर से इधर ले जाइएगा, बीकानेर की हुई थी कोलकाता के अंदर, ठीक है। फिर एक हमारे यहाँ पर जैसलमेर है, तो जैसलमेर की हुई थी जोधपुर के अंदर, और एक हमारे सिरोही है, सिरोही की हुई थी बम्बई के अंदर, ठीक है, बम्बई के अंदर। ये याद रखिएगा, तीन है जिसकी अपने स्थान पर ना होकर दूसरी जगह हुई थी। एक ऊपर से लेंगे, एक नीचे से लेकर, एक बीच से इधर खिसका देंगे, ठीक है, इतना सा याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, तो बीकानेर की कहाँ हुई थी? कोलकाता के अंदर। निम्न में से सम्मिलित नहीं है, निम्न में से सम्मिलित कौन सा नहीं है? तो देखिए मैंने आपको बताया था जैसमी काकी, यानी कि जैसलमेर के मीठालाल व्यास सही है, बाबू बाबू का बांसवाड़ा का भूपेंद्र त्रिवेदी, अलवर के कुंज बिहारी लाल मोदी नहीं है, ठीक है। एक मिनट, शाहपुरा का कांतिलाल चौथानी, तो अभी तो हमने ये तो सही है अलवर का कुंज बिहारी लाल मोदी, शाहपुरा का हमने शाहपुरा का नहीं देखा, लेकिन हमने कांतिलाल चौथानी कहाँ का देखा था? तो हमने देखा था किशनगढ़ का। किशनगढ़ का हमने क्या देखा था? कांतिलाल चौथानी। और शाहपुरा का कौन है? शाहपुरा का हमने देखा था शहर, शहर देखा था ना, शहर बीकानेर में, तो शहर रह के अंदर रमेश चंद्र, ठीक है। तो शाहपुरा का हो जाएगा रमेश चंद्र, जबकि कांतिलाल चौथानी किसका हो जाएगा? किशनगढ़ का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भरतपुर प्रजामंडल का पंजीकरण करने के बाद उसका नाम बदलकर क्या रखा गया? तो देखिए भरतपुर प्रजामंडल का पंजीकरण की मांग किसने की थी? सुशीला देवी ने, जिसको जेल में भेज दिया था, और जब इसका पंजीकरण हो गया तो इसका नाम रख दिया गया भरतपुर प्रजा परिषद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भरतपुर प्रजामंडल कहाँ स्थापित किया गया? तो भरतपुर प्रजामंडल जो है, भरतपुर प्रजामंडल जो रेवाड़ी है, मतलब हरियाणा के ऊपर, ये भरतपुर बताना भूल गई मैं, भरतपुर की जो प्रजामंडल है इसकी स्थापना कहाँ हुई थी? हरियाणा का जो रेवाड़ी है वहाँ पर हुई थी, ठीक है। एक है कांगड़ा कांड, किस प्रजामंडल आंदोलन में हुआ था? सबसे पहले डेट याद रखनी है 1946। कांगड़ा कांड कब हुआ? 1946। एक याद रखिएगा 1936, 1936 याद रखिएगा, जिसके अंदर हुआ था कृष्णा, कृष्णा दिवस मनाया गया था जोधपुर के अंदर, ठीक है। तो कृष्णा दिवस याद रखेंगे 1936, इसके 10 साल बाद में हुआ था कांगड़ा कांड 1946 के अंदर। किससे संबंधित है? तो कांगड़ा कांड जो है बीकानेर प्रजामंडल से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? तो हाड़ौती प्रजामंडल और कोटा दोनों की स्थापना भी, हाड़ौती प्लस कोटा, ठीक है, हाड़ौती और कोटा दोनों की स्थापना भी कब हुई? 1934 के अंदर। और करने वाला भी एक ही था, नैनू राम शर्मा। कौन थे? मैंने कहा था कि बूंदी का जब भी नाम आए तो आपको याद रखना था नैनू राम शर्मा, कहाँ पर? किसान आंदोलन के अंदर, ठीक है। और अभी हम यहाँ पढ़ रहे हैं प्रजामंडल में, तो इसके कौन है? नैनू राम शर्मा। कहाँ गया? नैनू राम शर्मा, ठीक है। दोनों के कौन है? नैनू राम शर्मा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से असुमेलित की पहचान करनी है, ठीक है। कोटा के पंडित नैनूराम शर्मा, बूंदी के कांतिलाल चौथानी, बिल्कुल सही है, मैंने कहा था कांतिलाल नहीं सॉरी, बूंदी के क्या आएंगे? कांतिलाल जैन, कांतिलाल जैन, ठीक है, ये गलत हो गया। बूंदी के कांतिलाल जैन है, जबकि कांतिलाल चौथानी किसके थे? किशनगढ़ के, ठीक है। कोटा के पंडित नैनूराम हो गए, बांसवाड़ा के भूपेंद्र नाथ बाबू, ठीक है। प्रतापगढ़ के दो है, एक तो चुन्नीलाल और एक अमृतलाल पायक, ठीक है, दोनों याद रखना, चुन्नीलाल और अमृतलाल पायक, ठीक है, कि प्रताप को चुन्नी से अमृत पिलाया, ठीक है, चुन्नी से अमृत पिलाया प्रताप को, ठीक है, ऐसे याद रख लीजिएगा। किस रियासत में गोकुलभाई भट्ट ने प्रजामंडल आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो देखिए गोकुलभाई भट्ट को फेमस है, गोकुलभाई भट्ट कहाँ के? सिरोही के फेमस है, ठीक है। एकीकरण में भी इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो कहाँ के फेमस है? सिरोही के। सिरोही प्रजामंडल की आंदोलन में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, मारवाड़ी यूथ लीग की स्थापना कब हुई? तो 1931 के अंदर मारवाड़ यूथ लीग की स्थापना हुई। निम्न में से कौन मेवाड़ प्रजामंडल से संबंधित थे? तो मेवाड़ प्रजामंडल से कौन थे? माणिक्यलाल वर्मा। जबकि अध्यक्ष किसको बनाया गया था? बलवंत सिंह मेहता को बनाया गया था। अभी ऊपर वाले क्वेश्चन में बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से गलत युग्म की पहचान कीजिए। देखिए करौली, करौली लास्ट में त्रिलोक और करौली, ठीक है। बीकानेर के हो जाएंगे, बीकानेर के कौन थे? मग्गाराम वैद्य, और एक कौन थे? रघुवर दयाल शर्मा, ठीक है। तो इसमें ये गलत हो जाएगा। पंडित हरिनारायण जो है, हरिनारायण थे अलवर के, ठीक है। हरिनारायण जो कहाँ के थे? अलवर के थे। मेवाड़ प्रजामंडल के बलवंत सिंह मेहता, ठीक है, और झालावाड़ के मांगेलाल भव्य, ठीक है।
इसका भी याद करवा दूंगी, आगे भी देखेंगे, आगे आएगा मैं याद करवा दूंगी। उदयपुर में राजस्थान महिला परिषद के संस्थापक कौन थे? तो उदयपुर के अंदर राजस्थान महिला परिषद के जो संस्थापक थी, कौन थी उदयपुर के अंदर महिला संस्थापक? देखते हैं हम ऑप्शन, कृष्णा, लक्ष्मीदेव काबरा। तो इसकी जो महिला संस्थापक थी वो थी शांति त्रिवेदी, उदयपुर के अंदर राजस्थान महिला परिषद की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुशीला और भगवती, ठीक है, एक सुशीला और एक भगवती विश्नोई, ये भगवती विश्नोई थी, ठीक है, का संबंध किस प्रजामंडल से था? तो इनका संबंध था मेवाड़ प्रजामंडल से। एक और याद रखिएगा, रमा, रमा, एक जो रमा, रमा ओझा थी, ओझा, ठीक है, रमा देवी अलग है, ठीक है, ये ओझा अलग है, रमा ओझा, ठीक है, रमा ओझा, रमा ओझा, सुशीला देवी और भगवती विश्नोई, तीनों नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, एक से दो एग्जाम में आ चुके हैं। किससे संबंधित थी? मेवाड़ प्रजामंडल से। इनके अलावा इनके अलावा जो माणिक्यलाल वर्मा जो इस मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, उनकी पत्नी थी नारायणी देवी और एक उनकी पुत्री थी स्नेहलता, ठीक है। ये पांच महिलाओं के नाम आपको याद रखने हैं, स्नेहलता, ठीक है, उनकी पुत्री स्नेहलता और उनकी पत्नी नारायणी देवी। इनका भी पूछा गया क्वेश्चन कि ये किस प्रजामंडल से संबंधित थी, तो किससे? मेवाड़ प्रजामंडल से, ठीक है। पांच महिलाओं के नाम आपको याद रखने हैं। जेंटलमैन एग्रीमेंट जो है सबसे इंपॉर्टेंट है, कब हुआ? 1942 के अंदर हुआ, ठीक है। और इसका संबंध झालावाड़ रियासत से नहीं, किससे? जयपुर रियासत से है, ठीक है, जयपुर रियासत से है। एग्रीमेंट के अनुसार रियासती सरकार भविष्य में अंग्रेजों की मदद नहीं करेगी, ठीक है, बिल्कुल सत्य है। और यह एग्रीमेंट जो है हीरालाल शास्त्री जो जयपुर के अध्यक्ष थे प्रजामंडल के, और जयपुर के जो प्रधानमंत्री थे मिर्जा इस्माइल, उनके मध्य हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोपीलाल यादव, ठाकुर देशराज और रेवती शरण उपाध्याय ये किस प्रजामंडल से संबंधित है? तो देखिए गोपीलाल यादव, ठाकुर देशराज, रेवती शरण उपाध्याय, ये सब जो थे ये भरतपुर प्रजामंडल से संबंधित थे। कहाँ से? भरतपुर प्रजामंडल से, ठीक है। इन तीनों को याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए जो दो थे, एक जब हम यू राजस्थान का नक्शा देखते हैं, यहाँ भरतपुर नीचे धौलपुर, ठीक है, तो भरतपुर के तो हो जाएंगे गोपी, ठीक है, गोपी, और एक हम पढ़ेंगे धौलपुर का। धौलपुर के अंदर है त्रिलोक जिज्ञासु, कृष्ण चंद पालीवाल, कृष्ण, एक मिनट, जो भरतपुर और धौलपुर है तो सबसे ऊपर गोपी, गोपिया किसकी? गोपी से याद रखिएगा गोपीलाल, तो गोपिया किस, किसकी? कृष्ण की, ठीक है। तो कृष्ण दत्त पालीवाल जो है वो तो आ जाएंगे धौलपुर के, और भरतपुर के आ जाएंगे गोपीलाल यादव, ठीक है। और कृष्ण दत्त के अलावा एक और है ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु, ठीक है, ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु। अभी आगे क्वेश्चन में आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अलवर राज्य प्रजामंडल का गठन किस वर्ष किया गया? मैंने बताया था आपको याद रखना है, अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली। अलवर और भरतपुर और धौलपुर छोड़ देना, करौली, इन सबका कब हुई थी? 1938 के अंदर। और धौलपुर के अकेले की कब हुई थी? दो वर्ष कम, यानी कि 1936 के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से क्या सम्मिलित नहीं है?
जैसमी सही है, जैसलमेर का मीठालाल व्यास। बाबू बाबू बास भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी बांसवाड़ा के सही है। प्रताप प्रतापगढ़ के भी हमने देखा, एक तो अमृतलाल पायक और एक चुन्नीलाल। रमेश चंद्र ओझा किसके? शाहपुरा के, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, करौली के त्रिलोकचंद माथुर सही है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, चुन्नीलाल और अमृतलाल पायक का संबंध किस प्रजामंडल से है? अभी मैंने बताया किससे है, प्रतापगढ़ प्रजामंडल से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कुशलगढ़ प्रजामंडल के संस्थापक कौन है? तो कुशलगढ़ प्रजामंडल जो है इसके संस्थापक है भंवरलाल निगम, ठीक है। भंवरलाल निगम जो है कुशलगढ़ प्रजामंडल के संस्थापक है। कुशलगढ़ किसमें आता है? बांसवाड़ा में, और बांसवाड़ा के कौन है? भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी, ठीक है। नेक्स्ट है उन्नीस सौ अड़तीस के अंदर जयपुर राज्य प्रजामंडल का प्रथम वार्षिक अधिवेशन किसकी अध्यक्षता के अंदर हुआ? तो जयपुर की सबसे पहले कब हुई थी? उन्नीस सौ इकतीस के अंदर कपूर चंद पाटनी के नेतृत्व में, ठीक है। उसके बाद में छत्तीस सॉरी छत्तीस सैंतीस के अंदर इसकी पुनर् वापस हुई। उसके बाद में इसमें पूछ रहा है कि इसका प्रथम वार्षिक अधिवेशन किसकी अध्यक्षता के अंदर हुआ? तो इसका जो प्रथम वार्षिक अधिवेशन है वो इस किसकी अध्यक्षता में हुआ? जमनालाल बजाज की अध्यक्षता के अंदर हुआ था। किसकी अध्यक्षता में हुआ था? जमनालाल बजाज, ठीक है। बाजाज नहीं है, बजाज है, ठीक है। जमुना, जमुना नहीं है, जमुना लाल बजाज, ठीक है। जमुना लाल बजाज की अध्यक्षता के अंदर इसका पहला वार्षिक अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ अड़तीस के अंदर, ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछ ले कि स्वतंत्रता जब आंदोलन चल रहा था तब इसी जयपुर प्रजामंडल के नेतृत्व किसने संभाला था, वो थे हीरालाल शास्त्री, ठीक है। तीन है, अलग अलग क्वेश्चन है। स्थापना सबसे पहले कपूरचंद पाटनी में, बाद में किसके हाथ में आ गया था? जमुनालाल बजाज। और जब स्वतंत्रता आंदोलन था तब हीरालाल शास्त्री, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे? अभी मैंने बताया कि स्वतंत्र आंदोलन यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय कौन थे? हीरालाल शास्त्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जयपुर में आज़ाद मोर्चे का गठन किसने किया था? देखिए जयपुर में आज़ाद मोर्चा जो था उसका गठन किया था बाबा हरिश्चंद्र ने। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, मेवाड़ प्रजामंडल का अस्थायी कार्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया? देखिए मेवाड़ प्रजामंडल का अस्थायी कार्यालय हमारे अजमेर के अंदर स्थापित किया गया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, जून उन्नीस सौ इकतालीस में अलवर राज्य प्रजा मंडल द्वारा आयोजित जागीर माफी प्रजा सम्मेलन राजगढ़ का उद्घाटन निम्न में से किसने किया? तो ये क्या था? सत्यदेव विद्यालंकार ने किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दिसंबर पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को मीठालाल व्यास कहाँ के? जैसलमेर के। तो इन्होंने, एक मिनट, ये पूछ रहा है कि जो मीठालाल व्यास थे, स्थापना कब हुई? पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को किसके द्वारा? मीठालाल व्यास द्वारा। किसकी? जैसलमेर प्रजामंडल की। पूछ रहा कहाँ पर की गई? तो जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना मैंने बताई जोधपुर के अंदर की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नारायणी देवी वर्मा और स्नेहलता वर्मा। नारायणी देवी वर्मा कौन थी? नारायण माणिक्यलाल वर्मा की पत्नी और स्नेहलता उनकी पुत्री।
जो किस प्रजामंडल से संबंधित है? मेवाड़ प्रजामंडल से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य के प्रजामंडल ने 1936 के अंदर कृष्णा दिवस मनाया? तो किसने मनाया था? जोधपुर के प्रजामंडल ने मनाया था, ठीक है। 1946 में क्या था? कांगड़ा कांड, ठीक है, दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजपूताने के किस राजघराने ने प्रजामंडल को संरक्षण दे रखा था? तो देखिए जो बीकानेर था प्रजा राजघराना, उसने प्रजामंडल को संरक्षण दे रखा था। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। निम्न में से सम्मिलित नहीं है। मेवाड़ की 1936 के अंदर हुई थी, ठीक है, बिल्कुल सही है। अलवर की 38 में हुई थी, सही है। हाड़ौती की चौंतीस में हुई थी और जयपुर की इकतीस में हुई थी, ये तो सही है। मेवाड़ की अड़तीस में हुई थी, छत्तीस में नहीं, मेवाड़ की कब हुई थी? अड़तीस में, ठीक है। जो तीन थे पूर्व वाले, इनके साथ ही किसकी हुई थी? मेवाड़ की हुई थी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से सम्मिलित नहीं है। तो डूंगरपुर की 1945 में हुई थी, ठीक है। जयपुर की इकतीस में हुई थी, ठीक है। बीकानेर की छत्तीस में हुई थी, अलवर की अड़तीस में हुई थी। डूंगरपुर की कब हुई थी? 1944 को। बत्तीस के बयालीस के अंदर कुशलगढ़ की, तैंतालीस के अंदर बांसवाड़ा की और चौवालीस के अंदर डूंगरपुर की हुई थी। पैंतालीस के अंदर प्रतापगढ़ की और छियालीस में झालावाड़ की, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, मारवाड़ पब्लिक सोसाइटी ऑर्डिनेंस कब जारी किया गया था? तो जो मारवाड़ पब्लिक सोसाइटी ऑर्डिनेंस है वो 1934 में जारी किया गया था, ठीक है। 17 जुलाई 1946 को किस राज्य में बीरबल दिवस मनाया गया? देखिए एक तो कृष्णा दिवस हमने कब पढ़ा था? उन्नीस सौ उन्नीस सौ छत्तीस के अंदर, और ये है छियालीस, इसके 10 वर्ष बाद याद रखेंगे 46 के अंदर। देखिए उन्नीस सौ nineteen thirty six, nineteen thirty six को कृष्णा दिवस, कृष्णा दिवस, ठीक है, और बीरबल दिवस, दोनों दिवस है, बीरबल दिवस, ठीक है, ये 1946 के अंदर आएगा, ठीक है। पहले कृष्णा और बाद में बीरबल, यानी कि कृष्णा के 10 साल बाद में बीरबल दिवस मनाया गया, ठीक है। थोड़ा सा जो मैंने आपको ऊपर बताया था कांगड़ा कांड, ठीक है, उसमें थोड़ा सा करेक्शन कर लेना। कांगड़ा कांड वो 1942 के अंदर है, ठीक है, उसमें शायद गलत टाइपिंग हो गया, 1942 है कांगड़ा कांड, ठीक है। मैं जो पीडीएफ दूंगी उसके अंदर उसका करेक्शन कर दूंगी, आप भी अपने नोटबुक में कर लेना। 1942 में कांगड़ा कांड हुआ था बीकानेर वाला, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, कन्हैयालाल मित्तल, मांगीलाल भव्य, मकबूल आलम, ठीक है। कन्हैया मित्तल, मांगीलाल भव्य और मकबूल आलम ये किस प्रजामंडल से संबंधित थे? तो ये किससे संबंधित थे? ये थे बांसवाड़ा से, सॉरी झालावाड़ से। किससे? झालावाड़ से। कैसे याद रखेंगे कि हमने कन्हैया से, हमने कन्हैया से जो दुआ मांगी थी, हमने कन्हैया से जो दुआ मांगी थी वो कबूल हो गई और उन्होंने, कन्हैया ने हमारी दुआ कबूल करके हमारी झोली में डाल दी, ठीक है। झोली मतलब झालावाड़, कि कन्हैया से हमने जो दुआ मांगी वो कबूल हो गई और उन्होंने हमारी झोली के अंदर खुशियाँ डाल दी या जो भी मांगा वो डाल दिया। तो कन्हैया से हो गया कन्हैयालाल मित्तल, मांगे से मांगीलाल भव्य, कबूल से मकबूल आलम और झोली से झालावाड़, याद रखिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मेवाड़ प्रजामंडल के प्रमुख नेताजी ने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इकतीस अगस्त 1942, ठीक है, को गिरफ्तार किया गया था। कौन? मेवाड़ के जो नेता थे उन्हें, इनमें से कौन है या कौन नहीं है, ठीक है, कौन कौन थे? तो देखिए माणिक्यलाल वर्मा थे, बलवंत सिंह मेहता भी थे और मोहनलाल सुखाड़िया भी थे, यानी कि उपरोक्त सभी, यानी कि तीनों थे। याद रखिएगा किसको जेल में डाला था, इन तीनों को गिरफ्तार कर लिया था। नेक्स्ट देखते हैं, उस नेता की पहचान कीजिए जो जयपुर प्रजामंडल में सक्रिय नहीं था। तो जयपुर प्रजामंडल में जो सक्रिय नहीं था उसकी पहचान करने रामकरण जी थे, ठीक है, दौलत भंडारी थे और देवीशंकर तिवारी भी थे, लेकिन प्रयागराज भंडारी जो है वो नहीं थे। तो राम, देवी और दौलत, ठीक है, तीनों याद रखने हैं। कौन किससे संबंधित है? जयपुर प्रजामंडल में सक्रिय भागीदारी थी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से प्रजामंडलों का प्रमुख उद्देश्य क्या था? शासकों की सत्ता समाप्त करना, ब्रिटिश शासक का राज्य का अंत, नागरिकों के अधिकारों के लिए संघर्ष करना इन प्रजामंडलों का प्रमुख उद्देश्य था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान का प्रथम प्रजामंडल कौन सा था? तो मैंने बताया 1931 के अंदर दो की स्थापना हुई थी, एक तो बूंदी और एक जयपुर, लेकिन पहला कौन सा था? जयपुर प्रजामंडल, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, इकतीस दिसंबर 1945 से 1 जनवरी 1940 तक जयपुर में all India state people's conference की अध्यक्षता किसने की? तो किसने की? जवाहरलाल नेहरू ने। देखिए ये इंग्लिश के अंदर नाम लिख दिया, सेम चीज़ मैंने कल आपको बताई थी, अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद, ये सिर्फ इंग्लिश में इसका नाम चेंज कर दिया। हो सकता है आपसे इसे इंग्लिश में नाम चेंज करके देते और आपने अगर क्वेश्चन नहीं पढ़ा हुआ होगा तो आपका गलत हो जाएगा। दोनों ही क्वेश्चन आए हुए हैं, हिंदी वाला भी आया हुआ है और ये इंग्लिश वाला भी आया हुआ है, ठीक है। तो all India state people's conference मतलब अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद, ठीक है, जिसका सातवां अधिवेशन जो कहाँ हुआ था? उदयपुर के अंदर हुआ था। हमने पढ़ा था सातवां अधिवेशन कहाँ हुआ था? उदयपुर में। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की? तो धौलपुर प्रजामंडल का मैंने क्या बताया था ऊपर, भरतपुर का तो कौन हो जाएगा? गोपी, और गोपी किसकी? कृष्ण की, कृष्णदत्त पालीवाल और एक ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु, एक व दो दोनों। नेक्स्ट देखते हैं, चुन्नीलाल और अमृतलाल पाई का संबंध, ये भी मैंने पहले बता दिया, प्रतापगढ़ से, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, राजस्थान में मारवाड़ सत्याग्रह दिवस कब मनाया गया? मारवाड़ सत्याग्रह दिवस कब मनाया गया? तो ये मनाया गया था 26 जुलाई 1942। देखिए 1942 की दो डेट हो गई, एक तो कांगड़ा कांड, ठीक है, एक तो कांगड़ा कांड और एक मारवाड़ सत्याग्रह दिवस, ठीक है, दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय राज्यों के साथ ब्रिटिश सरकार के संबंधों के अध्ययन पर प्रकाश डालने वाली Lord Hastings and the Indian state, नाम क्या है पुस्तक का? Lord Hastings and the Indian state पुस्तक किसने लिखी थी? तो ये लिखी थी मोहन सिंह मेहता ने। अब देखिए भले ये बुक्स किसके ऊपर है, इंडियन स्टेट यानी कि भारत के सभी राज्यों और ब्रिटिश सरकार के मध्य संबंधों की जानकारी देती है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट क्यों है? ये क्वेश्चन पुलिस से शायद कांस्टेबल में पूछा गया था। मोहन सिंह मेहता जो है ये भीलवाड़ा से संबंधित है। कहाँ से संबंधित है? हमारे राजस्थान के भीलवाड़ा से संबंधित है, इसलिए क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो याद रखिएगा मोहन सिंह मेहता की पुस्तक है Lord Hastings and the Indian states, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तरदायी शासन की स्थापना की मांग स्वीकार करने पर भरतपुर के किस महाराजा को राजगद्दी छोड़ने के लिए बाध्य किया गया? यानी कि उत्तरदायी शासन की मांग की थी किसके? भरतपुर राज्य के महाराजा कौन थे? किशन सिंह, इसलिए इनको राजगद्दी छोड़ने के लिए बाध्य किया गया। ठीक है, देखिए भरतपुर से दो दो चीज़ें हमने पढ़ी। एक तो भरतपुर के पंजीकरण की मांग की थी किसने? सुशीला देवी ने, तो उसको जेल भेज दिया। और भरतपुर के राजा ने आ, मांग की उत्तरदायी शासन की, तो उसको राजगद्दी छोड़ने के लिए बाध्य किया। कौन थे? किशन सिंह। ठीक है, नेक्स्ट देखिए भरतपुर जो प्रजामंडल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, उसके एक दो या तीन क्वेश्चन है अच्छे हैं और तीनों क्वेश्चन बार बार पूछे गए तो आपको याद रखना है। नाथ द्वारा तो नाथ द्वारा प्रजामंडल आंदोलन में निम्न में से आंदोलन में किसने सक्रिय भूमिका निभाई थी? नाथ द्वारा के अंदर किसने सक्रिय भूमिका निभाई थी? तो किसने निभाई थी नाथ द्वारा में? देखिए नाथ है, नाथ मतलब विष्णु जी, और विष्णु जी के पदों से कौन निकलती है? गंगा। ठीक है, तो गंगा बाई जिसे कजोड़ देवी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट याद रखना है डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया ने किस राज्य प्रजा परिषद के कार्यों की प्रशंसा करते हुए कहा था कि सामंती युग का अंत हो गया और प्रजातंत्र का उदय हुआ है। भविष्य में न तो जाट राज्य की स्थापना होगी और न ही राजपूत राज्य की। अब तो किसका राज होगा? जनता का राज होगा। देखिए इतनी बड़ी कोटेशन है और ये किसने कही थी? पट्टाभी सीतारमैया ने कही थी। राजस्थान की किस प्रजा परिषद के बारे में कही थी? तो भरतपुर प्रजा परिषद के बारे में कही थी। ठीक है, इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसने कहा ये भी पूछा जा सकता है, किसने कहा था? तो डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया ने कहा था। किसके बारे में कहा गया? भरतपुर प्रजा परिषद के बारे में कहा गया। ठीक है, तो ये आज के हमारे प्रश्न थे, मुझे उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे। ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.